Mithila, कला, संस्कृति और भी बहुत कुछ। Mithila, जिसे Tirhut और Tirabhukti भी कहा जाता है, भारतीय उपमहाद्वीप का एक भूवैज्ञानिक और सामाजिक क्षेत्र है, जो पूर्व में Mahananda नदी, दक्षिण में गंगा, पश्चिम में गंडकी नदी और हिमालय के निचले क्षेत्रों तक सीमित है। उत्तर भारत में उस क्षेत्र में Begusarai, Bhagalpur, Darbhanga, पूर्वी चंपारण, Khagaria, Madhepura, Madhubani, Munger, Muzaffarpur, Saharsa, Samastipur, Sheohar, Sitamarhi, Supaul, Vaishali और पश्चिमी चंपारण शामिल है। Mithila में स्थानीय भाषा मैथिली है और इसे बोलने वालों को मैथिल कहा जाता है। इस क्षेत्र का नाम पौराणिक राजा मिति से आया है, जिसका अर्थ है मिट्टी। कहा जाता है कि प्राचीन Mithila जनपद की राजधानी नेपाल के धनुषा जिले में स्थित जनकपुर थी। Mithila क्षेत्र का उल्लेख रामायण में विशेष रूप से किया गया है, क्योंकि इसे सीता, भगवान राम की पत्नी, के जन्म स्थान के रूप में जाना जाता है। यह Mithila देवी सीता की जन्मस्थली होने के कारण अधिक प्रसिद्ध है। Mithila में देवी सीता के आगमन के कारण ही नेपाल में हमेशा जानकी नवमी मनाई जाती है। Mithila नाम आमतौर पर Videha साम्राज्य को संदर्भित करने के लिए उपयोग किया जाता है, साथ ही उन उन्नत डोमेन के लिए भी जो Videha की प्राचीन सीमाओं के भीतर आते हैं। 18वीं शताब्दी में जब Mithila अभी भी कुछ हद तक Raj Darbhanga द्वारा प्रबंधित था, British Raj ने इस क्षेत्र को एक प्रतिष्ठित राज्य के रूप में याद किए बिना इसमें शामिल कर लिया। संस्कृति। Mithila या मैथिल संस्कृति उस जीवन शैली को संदर्भित करती है जो Mithila क्षेत्र में शुरू हुई थी। Mithila संस्कृति अपनी भाषा, नृत्य, पाग, टोपी, उत्सव, Madhubani पेंटिंग, भोजन और सबसे ऊपर बुद्ध और महावीर द्वारा बिताए गए अस्तित्व के लिए प्रसिद्ध है। महावीर और बुद्ध दोनों Mithila में रहे हैं और बातचीत की है। यह महाकाव्य युग में जनक, Seeta, Shatanan, Vishwamitra, Yajyavlakya, Maitryee, Gargi, Gautam आदि का जन्म स्थान है। भगवान महावीर इसके दक्षिणी भाग वैशाली थे। भगवान महावीर जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर थे। उनका जन्म 599 ईसा पूर्व बिहार में हुआ था। महावीर अपनी अलौकिक जानकारियों के लिए जाने जाते थे। बोधगया में गौतम बुद्ध को बोधि वृक्ष के नाम से जाने जाने वाले वृक्ष के नीचे रोशनी प्राप्त हुई। गौतम बुद्ध और उनके आंदोलनों और शिक्षाओं के प्रभाव के कारण दुनिया का पहला कॉलेज नालंदा स्थापित किया गया था। यह काफी समय तक प्रभावी ढंग से चला और लगभग 3000 वैश्विक छात्रों ने इसमें भाग लिया। Mithila में मंडन मिश्र जैसे महान विद्वानों की अंतहीन संख्या थी। भारती, महिषी, Saharsa से वाचस्पति प्रथम, ठाड़ी, kalidas, उच्चैत, बेनीपट्टी, वाचस्पति द्वितीय, सामौल, Madhubani, Udyanacharya, करियन, Samastipur, Shankar, सरिसब, Darbhanga, Murari, Pakshdhar आदि। पुराने समय में गुरु लेखक ज्योतितीश्वर वर्ण रत्नाकर 1224 ई।
आधुनिक समय में विद्यापति, ChandaJha, SurendraJhaSuman, BaidyanathMishraYatri जैसे महान कवि और लेखक जिन्होंने हिंदी में नागार्जुन, RamdhariSinghDinkar, ArsiPrasadSingh, JankiBallabhShastri, रामवृक्ष बेनीपुरी, भिखारी के नाम से भी लिखा, ठाकुर, फणीश्वर नाथ, रेणु और कुछ अन्य। कला। मिथिला कला संभवतः भारत की सबसे प्रसिद्ध कला है, जिसे Madhubani पेंटिंग के नाम से अधिक जाना जाता है। इस कला की उत्पत्ति रामायण काल से मानी जाती है। ऐसा माना जाता है कि रामायण के मिथिला के राजा जनक ने अपनी बेटी सीता की राम से शादी के लिए असाधारण मिथिला कला को सजाने के लिए मिथिला कला के स्थानीय विशेषज्ञों को नियुक्त किया था। मिथिला कला छोटे भौगोलिक क्षेत्रों तक सीमित लोगों को आजीविका प्रदान करती है। कौशल एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक हस्तांतरित होते रहते हैं और सामग्री एवं शैली अपरिवर्तित रहती है। इस प्रकार मिथिला कला को जीआई दर्जा प्राप्त हुआ है। यह महिला प्रधान कला परंपरा मां से बेटी तक पीढ़ियों से चली आ रही है। वर्तमान समय में सिर्फ घर की महिलाएं ही नहीं बल्कि पूरा परिवार इस कला से जुड़ा हुआ है। यह कला अभी भी मिथिला क्षेत्र में फैले विभिन्न जिलों और गांवों में कलाकारों और उनके परिवारों और संस्थानों द्वारा प्रचलित और जीवित रखी गई है। कलाकार के समुदाय के आधार पर पांच अलग अलग प्रकार की शैलियां हैं। ये विशिष्ट शैलियां हैं: भरनी, कचनी, तांत्रिक, गोदना और कोहबर। मिथिला कला की मजबूत विशेषताओं में शामिल है जीवंत प्राकृतिक रंगों का उपयोग, कैनवास पर कोई खाली जगह नहीं होना और न्यूनतम छायांकन। इसके स्ट्रोक एक ही समय में सटीक और बोल्ड है। ये आकर्षक पेंटिंग हर अवसर और त्योहारों के लिए है। जिन विषयों पर यह पेंटिंग आधारित है वे मुख्य रूप से प्रकृति और जीवन की घटनाएं और धार्मिक कहानियां और लोक कथाएं हैं। यह कला लोगों, उनके जीवन की घटनाओं, शादियों, समारोहों आदि, प्रकृति के साथ उनके जुड़ाव, पेड़, जंगल, सूर्य, चंद्रमा, तुलसी आदि और प्राचीन महाकाव्यों जैसे रामायण, शिवपुराण, कृष्ण लीला आदि के देवताओं को दर्शाती है। 1934 के भीषण भूकंप के बाद मिथिला पेंटिंग बाहरी दुनिया के लिए अज्ञात थी, जब घर और दीवारें ढह गईं और यह Madhubani जिले में ब्रिटिश औपनिवेशिक अधिकारी विलियम जी आर्चर थे जिन्होंने मलबे में मिली पेंटिंग की खोज की। इस कला रूप ने तब से राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त की है और संग्राहकों द्वारा इसकी बहुत मांग है। मिथिला कला परंपरागत रूप से मिट्टी की दीवारों और झोपड़ियों के फर्श पर की जाती थी, लेकिन अब वे दीवार, कपड़े, हस्तनिर्मित कागज और कैनवास पर भी बनाई जाती है। वर्तमान समय में दीवार, कागज, कपड़े से लेकर कपड़ा और परिधान से लेकर जीवन शैली और सजावट के उत्पादों तक किसी भी चीज को कैनवास के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है।
भाषा। मैथिली भाषा को 2003 में भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची के लिए याद किया गया था। इसका उपयोग स्कूली शिक्षा और सरकार में किया जाता है। इस भाषा को यूपीएससी परीक्षाओं में विवेकाधीन पेपर के रूप में अतिरिक्त रूप से शामिल किया गया है। यह भाषा मूल रूप से बिहार और झारखंड के Darbhanga, Begusarai, कटिहार, पूर्णिया, Madhubani, धनबाद, Munger, Muzaffarpur, देवघर, जमशेदपुर, बोकारो, रांची, Sitamarhi आदि इलाकों में बोली जाती है। मैथिल संस्कृति Darbhanga में अधिक प्रसिद्ध है। Darbhanga को वैसे ही मिथिलांचल का हृदय भी कहा जाता है। इस क्षेत्र में बोली जाने वाली मैथिली भाषा विश्व की सर्वोत्तम भाषा है। खाना, माछ, मखान और पान Mithila की पहचान का हिस्सा है। Mithila में मछली सबसे लोकप्रिय भोजन है, जिसका उपयोग किसी भी अवसर पर मुख्य व्यंजन के रूप में किया जाता है। उबले चावल आधारित दोपहर का भोजन और रोटी आधारित रात्रि भोजन और नाश्ता खाने का रिवाज है। यहाँ की खाद्य संस्कृति शाकाहारी और मांसाहारी दोनों है। मिथिलांचल के लोग वेज और नॉन वेज दोनों तरह के व्यंजनों का आनंद लेते हैं और मिथिलांचल क्षेत्र का व्यंजन अपने आप में अनोखा है। दही चूड़ा, घुघनी, सत्तू, लिट्टी चोखा, कद्दूबार, मखाना खीर, तिलकोर तरुआ, Mithila मौस, मटन बटा चिकन बटा स्क्वेल्स करी, मच्छक झोर, मछली करी और कई अन्य मिथिलांचल के सबसे प्रसिद्ध और नियमित व्यंजन हैं। पान हर अवसर पर एक महत्वपूर्ण जलपान की वस्तु है। सभी तैयारियां एक साथ थाली में परोसी गईं और एक ही बार में खा ली गईं। चूंकि पाठ्यक्रमानुसार भोजन का कोई अभ्यास नहीं है, इसलिए कोई अच्छी तरह से परिभाषित गैस्ट्रोनॉमिक अभ्यास भी नहीं है और इसलिए लोग सभी प्रकार की तैयारियों को समान महत्व देते हैं और प्रत्येक व्यंजन का भरपूर आनंद लेते हैं। मैथिल हमेशा अपने भोजन में दुग्ध उत्पादों को अत्यधिक प्राथमिकता देते हैं, जिसे इस पुरानी कहावत से मापा जा सकता है, आदि घी और अंत दही, ओए भोजन का भोजन का ही भोजन वह भोजन है जो घी से शुरू होता है और दही के साथ समाप्त होता है। समारोह। विविधता से समृद्ध राज्य होने के कारण Mithila क्षेत्र कई त्योहार मनाता है। त्योहारों के अलावा भी कई परंपराएं हैं जो उत्सव मनाने का आह्वान करती है। मुंडन संस्कार Mithila में एक बहुत लोकप्रिय परंपरा है। भोज, पार्टी और कभी-कभी असाधारण समारोहों के साथ एक बच्चे के बाल पहली बार मुंडवाए जाते हैं। मैथिली विवाह परंपराएं लोगों के लिए महत्वपूर्ण है और क्षेत्र के लिए अद्वितीय है। इस प्रथा में चार दिनों के विवाह समारोह शामिल है, जिन्हें कहा जाता है बरसैत, चौथी, मधुश्रावणी, कोजागरा और अंत में द्विरागमन, दुल्हन की पहली घर वापसी। विभिन्न त्योहारों के बारे में अधिक जानने के लिए पढ़ना जारी रखें। छठ पूजा। यह मिथिलांचल के सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक है।
ज्यादातर उत्तरी बिहार के लोगों द्वारा मनाया जाने वाला यह त्योहार सूर्य देव की पूजा के लिए समर्पित है और इसलिए इसे सूर्य षष्ठी के नाम से भी जाना जाता है। छठ पूजा के दौरान, जिसे कुछ स्थानों पर छठ पर्व भी कहा जाता है, लोग जीवन का समर्थन करने के लिए सूर्य देव को धन्यवाद देते हैं और उनका आशीर्वाद मांगते हैं। लोग भगवान सूर्य से अपने परिवार के सदस्यों और प्रियजनों की दीर्घायु और समृद्धि के लिए भी प्रार्थना करते हैं। भक्त सूर्य देव के साथ साथ देवी उषा, सुबह की पहली किरण और शाम की आखिरी किरण प्रत्युषा के प्रति अपना आभार व्यक्त करते हैं। जूड शीतल। जुड़ शीतल या मैथिली नववर्ष मैथिली नववर्ष के पहले दिन का उत्सव है। यह दिन आमतौर पर भारत और नेपाल के मिथिला क्षेत्र में मैथिलों द्वारा ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार 14 अप्रैल को पड़ता है। इस अवसर पर मिथिला में लोग एक दिन पहले बनाए गए बड़ी भात का सेवन करते हैं। इस मैथिल त्योहार में लोग ब्राह्मणों को पानी से भरे मिट्टी के घड़े दान करते हैं। नाग पंचमी। यह नाग देवता का त्योहार है। इस दिन मिथिला में लोग श्रद्धा के प्रतीक के रूप में सांप का दूध और चावल मक्का चढ़ाते हैं। इस दिन भक्त अपने दरवाजे पर गाय के गोबर से नाग की तस्वीर चिपकाते हैं। चौथ चंद्र। मिथिला का यह त्योहार परिवार के कल्याण के लिए चंद्र देवता की पूजा है। लोग शाम को पूजा के बाद पूड़ी और पेड़ोकिया जैसे पकवान बनाकर खाते हैं। कोजागरा। कोजागरा समृद्धि की देवी लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए मनाया जाता है। यह त्योहार आश्विन माह की पूर्णिमा की रात को मनाया जाता है। कोजागरा का शाब्दिक अर्थ है जागृति की रात। सामा चकेवा। मिथिलांचल इस त्योहार को भाई बहन के रिश्ते के उत्सव के लिए समर्पित करता है। सामा इस भूमि की परंपरा के साथ साथ मूर्तियां बनाने की कला का भी प्रतिनिधित्व करता है। सामा पर्व की शुरुआत पक्षियों के जोड़े सामा चकेवा के मिलन से होती है। लड़कियां विभिन्न प्रकार के पक्षियों की मिट्टी की मूर्तियां बनाती है और उन्हें अपने निश्चित तरीके से सजाती है। विभिन्न अनुष्ठान किए जाते हैं और त्योहार सामा की विदाई के साथ खुशी से समाप्त होता है और इस कामना के साथ कि ये वनस्पतियां और जीव अगले वर्ष इस भूमि पर लौट आए। भातृद्वितीया। मिथिला में यह भाई बहन का त्योहार है। भाई अपनी बहन के घर जाता है और उससे आशीर्वाद लेता है। बहन अपने भाई के आने तक व्रत रखती है और अपने भाई के लिए खाना भी बनाती है। देवोत्थान एकादशी। मिथिला का यह व्रत भगवान विष्णु की पूजा है। लोग इस त्योहार का अभ्यास भगवान को जगाने के लिए करते हैं, जो पहले से ही चार महीने के लिए सो रहे हैं। महत्वपूर्ण स्थान। जनकपुर। हिंदुओं के पवित्र महाकाव्य रामायण के लेखक ऋषि वाल्मीकि के अनुसार जनकपुर राजा जनक की राजधानी थी, जिन्होंने कई साल पहले मिथिला पर शासन किया था। एक अन्य संत तुलसीदास ने भी मिथिला को जनक की राजधानी बताया था। जनकपुर अब जनकपुर में स्थित है। नेपाल। धनुषा नेपाल में जनकपुर के पास एक स्थान है। ऐसा माना जाता है कि सीता स्वयंवर यहीं हुआ था।
शिव का प्रसिद्ध धनुष पिनाक भगवान राम द्वारा तोड़ा गया था, जैसा कि रामायण में वर्णित है। Sitamarhi बिहार का एक जिला है जो Darbhanga से लगभग 50 किलोमीटर दूर लखनदेई नदी, बागमती की जनजाति के तट पर स्थित है। वाल्मीकि रामायण में लिखा है कि जनक को खेत जोतते समय एक कन्या मिली और उन्होंने उसका नाम सीता रखा। भगवान ने सीता का वरदान दिया था। Mithila में वर्षों से चले आ रहे सूखे और अकाल का अंत हुआ। इस स्थान को अब Sitamarhi में जानकी मंदिर कहा जाता है। अहिल्या स्थान, यह स्थान Mithila क्षेत्र के Darbhanga जिले में स्थित है। ऐसा माना जाता है कि भगवान राम ने स्वयंवर के लिए धनुषा जाते समय एक संत पत्नी अहिल्या को श्राप से मुक्त किया था, जिसने उन्हें पत्थर में बदल दिया था। महिषी Mithila क्षेत्र में Saharsa जिले का एक गांव है। सदियों पहले इसी स्थान पर शंकराचार्य और मंडन मिश्र के बीच प्रसिद्ध शास्त्रार्थ हुआ था। इस वाद विवाद ने शंकराचार्य द्वारा हिंदू धर्म के सुधार की दिशा बदल दी थी। शंकराचार्य मंडन मिश्र को हराने में सफल रहे, लेकिन उनके द्वारा पराजित हुए पत्नी भारती। बलिराजगढ़ Mithila के Madhubani जिले से लगभग 30 किलोमीटर की दूरी पर है। बाबूबरही में प्रहलाद के पुत्र महान राजा बलि के राज्य के प्राचीन अवशेष मिल सकते हैं। इतने वर्षों तक उपेक्षित रहने के बाद भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने हाल ही में इस स्थान को ऐतिहासिक महत्व के स्थल के रूप में पहचाना है। अब अवशेषों की खुदाई और कहानी खोजने के प्रयास जारी है। कपिलेश्वर Mithila क्षेत्र के Madhubani जिले के रहिका के ककरौल में स्थित है। ऐसा माना जाता है कि यहाँ प्राचीन ऋषि कपिल द्वारा एक शिवलिंग स्थापित किया गया था। कई वर्षों तक इसका प्रबंधन Raj Darbhanga द्वारा किया गया था। Mithila कला को विश्व मानचित्र पर पुनः स्थापित करने के लिए जिवारपुर गांव को विश्वव्यापी मान्यता मिली है। यह गांव पश्चिमी विदेशियों के बीच Mithila कला और सिक्की कला आदि जैसे अन्य सामानों की खरीद के लिए प्रसिद्ध है। इस गांव तक Madhubani स्टेशन से रिक्शा द्वारा पहुंचा जा सकता है। Bhagalpur भारत के बिहार राज्य में गंगा नदी के दक्षिणी तट पर स्थित एक ऐतिहासिक महत्व का शहर है। यह बिहार का तीसरा सबसे बड़ा शहर है और Bhagalpur जिले और Bhagalpur डिवीजन का मुख्यालय भी है। काटना कृषि क्षेत्र की मुख्य आर्थिक गतिविधि है। मुख्य फसलें धान, गेहूं, दालें, मूंग, उड़द, अरहर, जूट, इसके उत्पादन में हाल ही में गिरावट के साथ, और मक्का है। Mithila मखाना या मखान, Mithila मखान एक विशेष प्रकार का जलीय पौधा है जिसकी खेती बिहार और नेपाल के Mithila क्षेत्र में की जाती है। अब मखाना को जीआई टैग प्राप्त है क्योंकि यह मुख्य रूप से Mithila में ही उगाया जाता है। दुनिया भर से 90 परसेंट से अधिक मखाना Mithila में उगाया जाता है।
निष्कर्ष। पग पग पोखर, माछ, मखान, कदम दर कदम वहां पाउंड, मछलियां और मखान क्षेत्र की सांस्कृतिक पहचान और मैथिली गौरव का प्रतीक है। मिथिला में किसी भी संस्कृति या कला रूप के बारे में रोमांचक चीजों में से एक यह है कि यह सीमाओं या सीमाओं के माध्यम से यात्रा करती है और अपनी रचनात्मक प्रतिभा और शिल्प से लोगों को उनकी मूल, जाति या धर्म की परवाह किए बिना मंत्रमुग्ध करने की क्षमता रखती है। संभवतः कला का कोई धर्म नहीं होता, कोई सीमा नहीं होती, कहने के पीछे यही कारण हो सकता है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे अपना समर्थन दिखा सकते हैं। जय मिथिला, जय मां जानकी।